चैप्टर है, आज जो आपका चैप्टर है वो है अनुसूचित जातियाँ यानी Schedule Caste. देखिए, आज इस चैप्टर को पढ़ने से पहले सबसे पहले तो हम अनुसूचित जातियों की बात करेंगे। देखिए, हमारे भारत देश की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो अभावहीन है। मतलब ऐसा माना गया कि वो उपेक्षित है और उनको विभिन्न सुविधाओं से वंचित किया गया था। ठीक है, साथ ही साथ चूँकि जो हमारी जाति व्यवस्था में वर्ण व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था चार भागों में विभाजित है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इस वर्ण व्यवस्था में जो चौथा वर्ण है शूद्र वर्ण, उन्हीं से अनुसूचित जातियों की उत्पत्ति मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि इन्हीं के लिए हरिजन, अस्पृश्य, अछूत ऐसे नामों को संबोधित किया जाता था। लेकिन आप जो ये अनुसूचित जाति शब्द सुन रहे हैं, इसके पीछे भी एक बात है, वो मैं आपको बताऊंगी। सन 1935 में साइमन कमीशन ने ऐसे हरिजन, दलित, अछूत, अस्पृश्य जातियों की एक सूची बनाई। इसमें उन्होंने चार सौ उनतीस जातियों को रखा और इन अस्पृश्य, अछूत, हरिजन, इन सब का नाम उन्होंने इन सूची में शामिल कर दिया। फिर से रिपीट कर रही हूँ, अनुसूचित जाति जो है 1935 में साइमन कमीशन ने एक सूची बनाई। उस सूची में जिन जिन जातियों को सम्मिलित किया, साइमन कमीशन ने चार सौ उनतीस जातियों को उस सूची में सम्मिलित किया। उस सूची को अनुसूची कहा गया और तब से इनका नाम, जिन जिन जातियों का नाम उस सूची में सम्मिलित था, उन्हें अनुसूचित जाति शब्द के नाम से संबोधित किया जाने लगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भी इसको मान्यता दी थी, क्योंकि पहले जो वर्ण व्यवस्था में चौथा वर्ण था शूद्र वर्ण, मैंने आपको वर्ण व्यवस्था चैप्टर पढ़ाया है, आप अगर उसमें देखें तो चौथा वर्ण शूद्र वर्ण था। शूद्र वर्ण के लिए ही दलित, अस्पृश्य, हरिजन, अछूत आदि इन नामों का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन जब 1935 में साइमन कमीशन आया तो साइमन कमीशन ने इन सभी दलित वर्गों की एक सूची बनाई, तब से इन्हें कहा जाने लगा अनुसूचित जाति।
अब अगर हम अनुसूचित जाति की परिभाषा की बात करें तो अनुसूचित जाति शब्द के लिए पहले इन्हें अस्पृश्य जातियाँ, अछूत, दलित, बहिष्कृत जातियाँ और महात्मा गांधी जी ने इन्हें हरिजन, हरि कहते हैं भगवान कृष्ण को, जन मतलब उनके प्यारे, हरिजन नाम दिया। हरिजन मतलब जो भगवान कृष्ण के प्यारे होते हैं। लेकिन अगर हम इनकी परिभाषा की बात करें या ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात करें तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वैदिक ग्रंथों में भी और विभिन्न जो हमारे इस वो हैं महाभारत, रामायण इधर इत्यादि हैं, उनमें भी इनके लिए अलग-अलग नामों से शुद्धता और पवित्रता के आधार पर इनका विभाजन किया गया। जैसे जो अपवित्र अशुद्ध माने जाते थे उनको शूद्र श्रेणी में, शूद्र वर्ण में रखा गया। धर्मशास्त्र युग में अस्पृश्यता की भावना सबसे पहले स्पष्ट हुई और ब्राह्मण और शूद्र से उत्पन्न संतान को घृणित माना जाने लगा। और मनुस्मृति में ऐसा कहा गया, जो ऐसे लोग थे उन्हें गाँव के बाहर सौंप दिया, बाहर निकाल दिया गया था। तो इस तरीके से हम इन सब जातियों की निर्योग्यताओं, उनके व्यवसाय के आधार पर उनके बारे में सुनते आ रहे थे। लेकिन 1935 में साइमन कमीशन ने इनकी सूची बनाई, तब से इनको अनुसूचित जाति कहा जाने लगा। डॉक्टर डी एन मजूमदार ने इन अस्पृश्य अनुसूचित जातियों का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिखा है कि दलित या स्पृश्य अस्पृश्य जातियाँ वह हैं जो अनेक सामाजिक राजनीतिक निर्योग्यताओं का शिकार है। इनमें ये से अनेक निर्योग्यताएँ उच्च जातियों द्वारा परंपरागत तौर पर निर्धारित और सामाजिक तौर पर लागू की गई। फिर से एक बार रिपीट करती हूँ, देखो डी एम मजूमदार थे, उन्होंने अनुसूचित जाति या अस्पृश्य जातियों को परिभाषित करते हुए लिखा है कि दलित या अस्पृश्य जातियाँ वह हैं जो अनेक सामाजिक और राजनीतिक निर्योग्यताओं का शिकार होती हैं। इनमें से अनेक निर्योग्यताएँ उच्च जातियों द्वारा परंपरागत तौर पर निर्धारित और सामाजिक तौर पर लागू की गई हैं। देखिए, जो मैंने वर्ण सिस्टम बताया था उसमें जो चौथा वर्ण बताया था शूद्र वर्ण, ऐसा माना गया शूद्र वर्ण का जो कार्य था वो ऊँचे वर्णों की सेवा करना था और उनके जो व्यवसाय होते थे उनकी दृष्टि से उनको हेय देखा जाता था, हेय दृष्टि से देखा जाता था, मतलब अच्छा नहीं माना जाता था। फिर उनके साथ क्या सामाजिक निर्योग्यताएं थी? उनको कुओं से पानी ले, सार्वजनिक जो कुएं होते थे उनसे वो पानी नहीं ले सकते थे, मंदिरों में प्रवेश नहीं कर सकते थे। साथ ही साथ उनके जो बच्चे होते थे वो स्कूलों में पढ़ नहीं सकते थे। तो इस तरीके से उनके, उनको परंपरागत और सामाजिक निर्योग्यताओं का जो उच्च जातियों द्वारा निर्धारित की गई थी उनको सामना करना पड़ता था। देखो, मैंने काफ़ी किताबें अनुसूचित जाति के बारे में पढ़ी हैं। मैंने साउथ में पढ़ा है, दक्षिण भारत में बहुत ज़्यादा अस्पृश्यता, अस्पृश्यता कहते हैं बच्चों छुआछूत को, अनटचेबल, मतलब जिसमें छूने मात्र से ही कोई व्यक्ति अपवित्र हो जाता था। दक्षिण भारत में अस्पृश्यता इस प्रकार हावी थी कि वहाँ पर जो शूद्र जाति, जो दलित जाति के लोग होते थे, उनको पैरों में जूता पहनने का अधिकार नहीं था, छतरी लेने का अधिकार नहीं था, महिलाएँ चोली नहीं पहन सकती थी, वो अपने आभूषण नहीं पहन सकती थी, उनको पालकी में जाने का अधिकार नहीं था। तो इस तरीके से उच्च जातियों द्वारा उनके लिए कुछ सामाजिक निर्योग्यताएं निर्धारित की गई थी और ऐसा माना जाता था कि उन सभी को इनका पालन करना बहुत ज़रूरी होता था। और अगर हम भारत के संविधान के अनुसार अनुसूचित जातियों की बात करें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 341 और 342 में अनुसूचित जातियों का विवरण दिया गया है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में अगर अनुसूचित जातियों की जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में अनुसूचित जातियों की जो जनसंख्या है बच्चों वो है 20 करोड़ तेरह लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ बाईस, जिसमें से कि 15 करोड़ ग्रामीण क्षेत्रों में और सैंतालीस लाख शहरी क्षेत्रों की आबादी मानी गई है। सॉरी, चार करोड़ पिछहत्तर लाख शहरी क्षेत्रों की आबादी मानी गई है। तो अनुसूचित जातियों के बारे में संविधान में स्पष्ट उल्लेख है। देखिए, प्रोफेसर सच्चिदानंद थे, उन्होंने बोला था कि ऐतिहासिक रूप से भारतीय समाज में कुछ सामाजिक समूह आर्थिक, राजनीतिक अथवा शैक्षिक दृष्टिकोण से पिछड़े या वंचित पाए जाते हैं। इनमें से कुछ समूह दलित या अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं। इनको उन्होंने अनुसूचित जाति बोला है। किन्होंने? प्रोफेसर सच्चिदानंद ने। देखिए स्टूडेंट, अब आ जाती है अनुसूचित जातियों की समस्याएं। यहाँ हम उन पॉइंट्स या उन समस्याओं की बात करेंगे जिनमें अनुसूचित जातियों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है या पहले करना पड़ता था। पड़ता था मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अब हमारे भारतीय संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान किए गए जिसमें अस्पृश्यता को, छुआछूत को अपराध घोषित किया गया है। अब कोई व्यक्ति किसी दूसरी व्यक्ति के साथ छुआछूत या अस्पृश्यता नहीं कर सकता, इसके लिए उसको संविधान में प्रोटेक्शन या संरक्षण दिया गया है। पहले क्या थे? पहले इस तरह के संवैधानिक प्रावधान नहीं थे, जातिगत भेदभाव हुआ करते थे, उच्च जातियाँ निम्न जातियों पर हावी थी, तो उस समय कुछ बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता था। उन्हीं में से कुछ समस्याएँ आती हैं जैसे आर्थिक समस्याएँ। अनुसूचित जातियों के लिए सबसे बड़ी समस्या थी आर्थिक समस्या। अनुसूचित जातियाँ चूँकि पिछड़ी हुई होती थी, गरीब होती थी, तो उनके लिए क्या होता था, सबसे पहले तो उनको पेशे चुनने की स्वतंत्रता नहीं थी। जो उनके व्यवसाय थे वो स्वयं से उनको निर्धारित नहीं कर सकते थे। चमड़ा कमाना, मरे पशुओं की खाल उतारना, निम्न वर्गों की सेवा करना या फिर मैला उठाना, ये उनके पेशे थे। और ये पेशे ऐसे थे जो हेय दृष्टि से जिनको अच्छा नहीं माना जाता था। इनके लिए जा उनको ज़्यादा अर्थ मतलब पैसा इकट्ठा करने की भी छूट नहीं दी गई थी। साथ ही साथ उनको भूमि भूमि भी रखने का अधिकार नहीं था। जो हमारे भारत में जमींदारी प्रथा थी तो उसमें अनुसूचित जातियों को भूमि पर अधिकार नहीं दिया गया। उनको गुलाम की तरह रखा जाता था या भूमिहीन कृषक की तरह वो मजदूरी का कार्य करते थे और साथ ही साथ उनको सबसे कम वेतन दिया जाता था। वो तन ढकने को उनके पास कपड़ा भी नहीं होता था। मतलब एक तरह से वो अपना बहुत सरल और निम्न जीवन व्यतीत करते थे। श्रम विभाजन में भी जो हमारा डिवीज़न ऑफ लेबर था उसमें भी अनुसूचित जाति के व्यक्तियों को सबसे निम्न स्थान दिया गया और उनको उनकी मजदूरी का बहुत कम हिस्सा दिया जाता था, जिससे कि उन्हें अपनी आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ा। आर्थिक समस्या जैसे उनके पास धन संपत्ति किसी भी तरीके से नहीं होती थी। नेक्स्ट की अगर हम बात करें सामाजिक समस्याएँ, अनुसूचित जातियों को न केवल आर्थिक समस्याएँ, इवन उनकी जो दयनीय स्थिति होती थी उसके लिए अनेकों उनकी सामाजिक समस्याएँ भी जिम्मेदार थी। जैसे उनकी समाज में निम्न स्थिति थी, जो वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र था, उसमें उनको सबसे नीचे स्थान दिया गया था। चूँकि वो अपवित्र व्यवसाय करते थे तो उनको हेय दृष्टि से देखा जाता था और ऐसा माना जाता था कि जो उनकी परछाई होती थी। देखो मैंने दक्षिण भारत में तुम्हें बताया था, दक्षिण भारत में अनुसूचित जाति के या दलित व्यक्ति के व्यक्ति को, जाति के व्यक्ति को छतरी रखने का अधिकार नहीं था।
और एक बात और तुमसे शेयर करना चाहूँगी, किताब में मैंने पढ़ा था कि उनको सुबह या शाम के समय बाहर निकलने का अधिकार नहीं था, वो सिर्फ दोपहर के समय ही बाहर निकलते थे। रीज़न आप जानते हैं क्यों? क्योंकि ऐसा माना जाता था सुबह के समय सूरज हमारे सामने होता है, व्यक्ति की लंबाई उससे दो गुने या पीछे की साइड लंबी बनती थी। इसी तरीके से शाम को भी व्यक्ति की परछाई जो पड़ती है, सूरज की किरणें चूँकि तिरछी पड़ती हैं और व्यक्ति की लंबाई उस परछाई ज़्यादा लंबी बनती थी, उनकी परछाई मात्र से ही अछूत व्यक्ति हो जाता था। दोपहर में जब 12 बजे के करीब सूरज सर पर होता है तो व्यक्ति की परछाई बहुत छोटी बनती है। तो ऐसे में उन्हें कहा जाता था कि उन्हें दिन में ही बाहर निकलने का अधिकार था। तो इस तरीके से उनकी परछाई मात्र से, उनकी छाया मात्र से ही व्यक्ति जो हो जाते थे अपवित्र माने जाते थे। इस तरह की सामाजिक निर्योग्यताओं, समस्याओं का उन्हें सामना करना पड़ता था। साथ ही साथ शिक्षा का उन्हें अधिकार नहीं था, वे स्कूल कॉलेज में पढ़ नहीं सकते थे। और रहने के लिए उनकी जो बस्तियां होती थी वो आम गांव से अलग और दूरी पर अछूतों की बस्तियां होती थी। दलित जाति की व्यक्तियों को गांव में या जो बस्तियां होती थी उनमें रहने का अधिकार नहीं था। देखिए, मैं आप लोगों को बार बार रिपीट कर रही हूँ कि जो पहले की निर्योग्यताएं थी और अब जो हमारे सरकार ने संवैधानिक प्रावधान दे दिए हैं उसके तहत अनुसूचित जातियों को अब जो है इस तरीके का सामना नहीं करना पड़ता। रीज़न, आप दिल्ली मुंबई में देखते हैं बड़े बड़े फ्लैट कल्चर अस्तित्व में है, बड़े बड़े मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है, सामने किस जाति का व्यक्ति रह रहा है, नीचे किस जाति का व्यक्ति रह रहा है, ये इसका ध्यान नहीं रखा जाता है। साथ ही साथ आप बड़े बड़े रेस्टोरेंट में जाते हैं तो क्या आप पूछते हो वहाँ बैठने के बाद कि खाना किस बावर्ची ने बनाया है, वो किस जाति का है, हिंद वो ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य है या शूद्र है। हम कुछ नहीं, हमें खाने से मतलब है, हमें रहने से मतलब है। लेकिन प्राचीन पहले की अगर बात करें, पहले इन व्यक्तियों को रहने का भी अधिकार गांव में नहीं था। अन्य हम समस्याओं की बात करें जैसे रिलीजियस प्रॉब्लम, धार्मिक समस्याएं। अनुसूचित जाति के व्यक्तियों को पूजा पाठ का, मंदिरों में प्रवेश का और धार्मिक ग्रंथों को छूने तक का भी अधिकार नहीं था। ऐसा माना जाता था कि धार्मिक पुस्तकों को पढ़ने और भाग लेने से वो क्या होते हैं, वो अछूत हो जाते हैं और अपवित्र हो जाते हैं धार्मिक ग्रंथ, और न ही वो ऐसा प्राचीन काल में कहा जाता था कि वो धार्मिक उपदेशों को भी सुनने का अधिकार नहीं रखते। धार्मिक शमशान घाटों में उनको प्रवेश लेने का भी अधिकार नहीं था। तो इस तरीके से उनको धार्मिक समस्याओं का सामना करना पड़ता था। अगर हम भेदभाव की बात करें, देखिए अनुसूचित जाति के व्यक्ति जो थे, चमड़े से उनका कार्य माना जाता था कि वो चमड़े बनाने का कार्य करते हैं। तो ऐसा माना जाता था अनुसूचित जाति के जो व्यक्ति होते हैं उनका व्यवसाय हेय दृष्टि से देखा जाता था। तो ऐसे में उनके साथ भेदभाव किया जाता था। उनको किसी चीज़ को जैसे पवित्र ऐसा माना जाता था, यदि वो पवित्र चीज़ों को छू लेंगे तो उनके छूने मात्र से वो अपवित्र हो जाती थी। तो उनके साथ छुआछूत, अस्पृश्यता और भेदभाव किया जाता था। चूँकि वो सफाई का कार्य करते थे तो उनसे सामाजिक दूरी बनाई जाती थी। उनको अपने शादी विवाह उत्सव पर सम्मिलित नहीं किया जाता था, ना उनके कोई शादी विवाह में उनके यहाँ जाता था। उनके यहाँ खाना पीना, मेल मिलाप ये सब माने जाते थे कि क्योंकि वो समान नहीं है तो उससे क्या अछूत या अस्पृश्यता पैदा हो जाती है। तो इस तरीके से उन्हें अनेक धार्मिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ा, साथ ही साथ भेदभाव की समस्या का सामना करना पड़ा। देखिए, अंतर्जातीय संघर्ष, अगली समस्या है अंतर्जातीय संघर्ष। इस तरह का अमानवीय व्यवहार जब अनुसूचित जातियों के साथ किया जाता था तो उनके बीच अंतर्जातीय संघर्ष भी हुआ करते थे। विभिन्न लोगों के व्यक्ति निर्बल लोगों को दबाया करते थे, उनको जो रहा था उनकी धन संपत्ति थी छीन लिया करते थे। तो इस तरह के, के अनेक अंतर्जातीय प्रभुत्व की लड़ाई के लिए भी संघर्ष हुआ करते थे। तो ये अंतर्जातीय संघर्ष भी उनके लिए एक समस्या थी। इसी प्रकार चुनाव में हिंसा की समस्या। देखिए, अनुसूचित जाति के लोगों के सामने लोकसभा, विधानसभा, पंचायतों के चुनाव के समय बहुत बड़ी समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं, विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्र के लिए। अनुसूचित जातियों को वोट देने के अधिकार, कुछ जो लोग होते थे वो ऐसा मानते थे कि अनुसूचित जाति के व्यक्तियों को वोट देने का अधिकार नहीं है, वो इसमें भाग नहीं ले सकते। तो बहुत से लोग उन्हें डरा धमका कर जोर ज़बरदस्ती दबाव डालते थे। इवन कई बार ऐसा होता था उनके साथ मारपीट, उनको घर के घर जला दिए जाते थे। इस तरह का अमानवीय व्यवहार किया जाता था। तो उनको इस तरह का राजनीतिक में वोट देने का अधिकार भी नहीं था। लेकिन अब उन्हें संवैधानिक प्रावधान है। इवन हमारे यहाँ लोकसभा, विधानसभा, पंचायतों में अनुसूचित जाति, जनजातियों के लिए सीटों को आरक्षित किया जाता है। इवन अब उन सीटों पे उन्हीं जाति के व्यक्ति इलेक्शन लड़ सकते हैं। अब अगली समस्या है अन्य जातियों के द्वारा उन पर उत्पीड़न की समस्या। देखो, जो गाँव के बड़े बड़े ज़मींदार होते थे, शक्तिशाली लोग होते थे, वो उनके ऊपर अन्याय और अत्याचार करते थे। उनसे जबरन, जैसे जबरन काम करवाना, उसके बदले में उनको पैसा ना देना, मतलब एक तरह से उनकी जो बची कुची भूमि होती थी, बड़े बड़े साहूकार, जमींदार उनकी भूमि भी छीन लिया करते थे। तो ऐसे में क्या होते थे, उनके अत्याचार उत्पीड़न से वो व्यथित और उग्र हो जाते थे। और हमने कई बार ऐसे आंदोलन सुने हैं जिन्होंने अनुसूचित जातियों ने अपनी रक्षा करने के लिए भी चलाए हैं। तो अनुसूचित जाति के ऊपर अनेक अत्याचार और उत्पीड़न भी समय समय पर देखा जाता रहा है। लेकिन आज अगर हम बात करें, आज संविधान में आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अनुसूचित जाति के व्यक्ति अब अपने आरक्षण के माध्यम से शिक्षण संस्थानों में प्रवेश लेते हैं, नौकरियों में आरक्षण के माध्यम से सरकारी नौकरी पा सकते हैं। तो इस तरीके से सरकार ने बहुत सारे संवैधानिक प्रावधान किए हैं। आगे आने वाले चैप्टर में उन सभी संवैधानिक प्रावधानों को मैं आपको विस्तार पूर्वक पढ़ाऊँगी। फिलहाल आप ये क्वेश्चन कर लीजिएगा, अनुसूचित जाति किसे कहते हैं, इसको परिभाषित कीजिए और अनुसूचित जाति की प्रमुख समस्याओं की विस्तृत विवेचना कीजिए। फिर से रिपीट कर दे रही हूँ, अनुसूचित जाति को परिभाषित कीजिए, अनुसूचित जाति की विभिन्न समस्याओं की विस्तृत विवेचना कीजिए।